फ्रेंड्स, ठंड के मौसम में अगर सुबह सुबह आपको आपके Bike या scooter के इंजन को स्टार्ट करने में काफ़ी प्रॉब्लम होता है, इंजन एक बार में स्टार्ट नहीं होता है, इंजन बार बार स्टार्ट करने के बाद भी स्टार्ट नहीं होता है, आप बार बार सेल्फ मारते जाते हो, बार बार किक मारते जाते हो, आपने बाकी चीज़ों को ट्राई किया, चोक लेने के बाद इंजन काफ़ी मुश्किल से स्टार्ट तो हो जाता है लेकिन चोक बंद करते इंजन भी बंद हो जाता है। अगर इंजन स्टार्ट हो गया, आप थोड़ा सा भी एक्सेलेरेटर लेते हो तो इंजन बंद हो जाता है। आपने काफ़ी चीज़ों को चेक किया, काफ़ी चीज़ों को चेंज भी कर दिया, आपने नया बैटरी डाल दिया, आपने स्पार्क प्लग को चेक किया वो भी ठीक है, एयर फिल्टर को चेक किया वो भी ठीक है, स्टार्टर मोटर में प्रॉब्लम नहीं है, किक लीवर में प्रॉब्लम नहीं, तो आखिर क्यों आपके Bike या scooter का इंजन ठंड में सुबह सुबह एक बार में या जल्दी स्टार्ट नहीं होता है? इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रो टिप मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, जिसके बाद इंजन एक बार में ठंड में भी सुबह सुबह भी स्टार्ट हो जाएगा। देखो, बहुत सिंपल सी बात तो ये है कि जब आप ठंड के मौसम में जब इंजन ठंडा रहता है, बाहर का एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर वो भी ठंडा होता है, उस टाइम पे चाहे सेल्फ से चाहे किक से इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश करते हो तो इंजन का जो क्रैंकिंग है वही कंप्लीट नहीं हो पाता। बाकी सारी चीज़ें ठीक है लेकिन क्रैंक शाफ्ट का जो रोटेशन है वो स्मूथ नहीं होता है। कई बार हाफ क्रैंकिंग होता है, क्रैंक शाफ्ट आधा घूम के ही अटक जाता है, रुक जाता है। कई बार फुल क्रैंकिंग तो हो जाता है, क्रैंक शाफ्ट पूरा तो घूम जाता है, इंजन हल्का सा स्टार्ट भी हो जाता है, लेकिन जो क्रैंक शाफ्ट का अगला रोटेशन है वो स्मूथ नहीं होता, वो नहीं घूम पाता, जिससे फिर इंजन बंद हो जाता है। अब अगर ऐसा आपके Bike या scooter के इंजन के साथ भी हो रहा है तो ये होता है engine oil के वजह से। जी नहीं, मैं आपको आपके Bike या scooter के इंजन के अंदर में नया फ्रेश engine oil डालने को नहीं कह रहा हूं। आपको engine oil ना तो चेंज करना है ना ही अपग्रेड करना। आपको क्या चेंज करना है, कैसे करना है और इंजन में क्या डालना है मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। देखो, बहुत सिंपल सी बात है, चाहे ठंड का मौसम हो, दूसरा कोई भी मौसम है, सिंपल सी बात है, अगर बाहरी चीज़ें सब कुछ ठीक है उसके बाद इंजन अगर आप चाहते हो कि एक बार में स्टार्ट हो जाए तो सिंपल सी बात है कि इंजन के अंदर में जितने भी मूविंग पार्ट्स होते हैं, क्रैंक शाफ्ट हो गया, कैम शाफ्ट हो गया, पिस्टन हो गया, पिस्टन रिंग हो गया, इसके अलावा बेयरिंग हो गया, कनेक्टिंग रॉड हो गया, जितने भी पार्ट्स इंजन के अंदर में जिनका मूवमेंट हो रहा, चाहे रोटेशन हो रहा, चाहे अप डाउन मूवमेंट हो रहा, कोई मूवमेंट हो रहा, अगर जब आप इंजन को स्टार्ट कर रहे हो, सुबह, दोपहर, रात, शाम, कभी भी स्टार्ट कर रहे हो और खासकर ठंड में सुबह सुबह स्टार्ट कर रहे हो, तो जैसे ही ये जो सारे पार्ट्स है इनका मूवमेंट जो है वो स्मूथ होगा, बिना किसी रुकावट के होगा, बिना किसी फ्रिक्शन के होगा, तो इंजन एक बार में स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन ठंड में सुबह सुबह प्रॉब्लम ये आता है कि इंजन भी ठंडा, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर भी ठंडा, जो engine oil इंजन के अंदर में वो रात भर चूंकि गाड़ी पार्कड है तो नीचे सम्प में जमा होता है। ऐसे में जब क्रैंकिंग होती है, जब आप सेल्फ या किक मारते हो तो जो engine oil है वो ठंड के वजह से, इंजन के ठंडा होने के वजह से उसका इंजन के सभी मूविंग पार्ट्स तक जो मूवमेंट होना चाहिए, जो lubrication होना चाहिए, जो फ्लो होना चाहिए, सिर्फ ठंड ज़्यादा होने की वजह से उसका फ्लो नहीं हो पाता है। अब जब फ्लो नहीं होगा तो क्या होगा कि क्रैंक शाफ्ट का जो रोटेशन है वो स्मूथ नहीं होगा, बाकी के पार्ट्स का मूवमेंट है वो भी स्मूथ नहीं होता है, और सिर्फ engine oil सही से चूंकि लुब्रिकेट नहीं कर रहा, इंजन के अंदर में उसका सर्कुलेशन सही से नहीं हो रहा, इस वजह से बाकी चीज़ें तो ठीक है, लेकिन ठंड में आप बार बार सेल्फ मारते आते हो, बार बार किक मारते जाते हो, धीरे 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 जो lubrication है engine oil का वो होते रहता है, धीरे धीरे engine oil जो है वो बाकी के पार्ट्स तक पहुंचते जाता है, और जब सही से सब पार्ट्स तक पहुंच जाता है तो आठ दस सेल्फ मारने के बाद या कई बार किक मारने के बाद तब जाके वो रोटेशन स्मूथ होता है और तब सुबह सुबह जो है वो आपके Bike या scooter के इंजन जो है वो स्टार्ट हो जाता है। अब इतना ज्यादा मेहनत नहीं करने पड़े, इंजन एक बार में स्टार्ट हो जाए। इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली ऑलरेडी जो engine oil इंजन के अंदर में डाला हुआ है जस्ट आपको उसको विंटर रेडी बना देना। बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, आप खुद से कर सकते हो, किसी मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है। और जिन चीजों को डालना है उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों जगह मिल जाएगा, आप वहां से खरीद के खुद से डाल सकते हो। सिंपली आपको यह करना है कि इंजन के अंदर में 20 ml से लेकर 50 50 ml तक आपको क्या करना है कि engine oil additive को इंजन के अंदर में डाल देना है। engine oil फिलर कैप को खुद से जस्ट आप हटा दो और वहां पे 20 से 50 ml जब आप engine oil additive को इसके अंदर में डाल दोगे और ये engine oil के साथ मिक्स हो जाएगा। उसके बाद ठंड में सुबह जब आप इंजन को स्टार्ट करने की कोशिश करोगे तो पहले सेल्फ में ही या पहले किक में ही क्या होगा कि ये engine oil additive की वजह से जो engine oil पहले से इंजन के अंदर में है उसका सर्कुलेशन स्मूथ हो जाएगा। वैसे तो engine oil additive कई सारे अलग अलग फंक्शन को इंजन के अंदर परफॉर्म करता है, लेकिन उसका एक काम यह भी होता है कि ये engine oil की viscosity को मेंटेन रखता है। जब इंजन ठंडा हो तब भी ये engine oil की वजह से engine oil का सर्कुलेशन स्मूथ होता है, वो lubrication सही से बना पाता है, जो क्रैंक शाफ्ट का रोटेशन है वो भी स्मूथ हो जाता है। और ये कोई महंगा प्रोडक्ट नहीं है, सस्ता है, लेकिन खास करके ठंड में जब बाकी चीजें ठीक हो तो इसके वजह से भी आप देखोगे कि आपका इंजन एक बार में बहुत जल्दी सुबह सुबह जब ठंड बहुत ज़्यादा है तब भी स्टार्ट हो जाएगा। तो मेरे तरफ से आपके लिए राय है कि अगर आपने बहुत कुछ ट्राई कर लिया है, ये प्रॉब्लम दूर नहीं हो रहा है, तो आपको एक बार ये वाला जो ट्रिक है इसे भी अपनाना चाहिए। आप देखना कि इंजन फटाफट से जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। उम्मीद है इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks watching this video. Good bye.